ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि लक्ष्मी की एहमियत एक्षली में किन रुपों में है अक्सर लक्ष्मी का संबंद मात्र धन दौलत और संपत्ति के अर्थ मिली आ जाता है जबकि जीवन में लक्ष्मी की एहमियत अनेक रुपों में है किन दौ बहुत एक सुविदाओं के इस दौर में हर इनसान धन रुपी लक्ष्मी के दर्शन और क्रिपा कोई पसंद गरता है चाया फिरों किसी भी तरीके या रूप में है जबकि सास्त्रों की बातों का निचोड समझे तो लक्ष्मी क्रिपा के लिए अगर एक बात ही जीवन में संकल्त के साथ अपना ली जाए तो लक्ष्मी अपने पुर्ण सुरूप में इनसान पर महरवान हो जाती है अभी क्या है लक्ष्मी क्रिपा का एहम सुद्ध दरसा लक्ष्मी का संबन्द सुद्धता पवित्रता या सुच्चता से आवंता के यही भाव जीवन के हर कर्म बैवार और विचार में उतारने वाला ही लक्ष्मी की संपूर्ण क्रिपा का पात्र बन जाता है लक्ष्मी उपासना के विसे इस अफसरों पर सफाई या सुच्छता की पीछे भी यही संदेश और बावत है सास्त भी कहते हैं कि जहां लक्ष्मी रमती है मौतुप सारे देवताओं की किपपा वरस्ती है असल में मन और विचारों की सुधिता भी लक्ष्मी का रूप है क्योंकि ऐसा होने पर ही इनसान की जीवन में तमाव सद्गुन जैसे सत्प, प्रेम, दया, संकल्प, इच्छा, शक्ती, परूपकार और समस्कार प्रवियस करते हैं जिनके दोरा ही कोई भी वेक्ति कर्म और सेवा से धल ऐश्वर के साथ सुख, शांति, रूपी, महालक्ष्मी का स्वामी बन सकता है यहां तक कि इतना सबल बन सकता है कि ना मुम्किन को भी मुम्किन करने में समर्च हो जाता है लक्षमी की परसन्नता का एकमात यही सुत्र जन्म ही नहीं मृत्य को भी सुधार कर साथ तक साबिद कर देता है अस्तोमा संदमे तमसोमा जोत्रगमे मृत्योर्मा अमरित्मगमे यानि इश्वर असत्य से सत्य की और अंधेरी से उजाले की और चने और मृत्यों से मुक्तगर अमरत्म परदान करें यह सबी भाव पावंता को अपनाए बिना संबब नहीं है अगर अपना लें तो लक्षमी ही नहीं सारी देवतोह की किरपा संबब हो सकती है क्योंकि सत्य और पावंता ही इश्वर का सुरूप माना जबता है तो धन्यवाद आप हमारे चल्म पे सबस्क्राइब करें और अपने कमेंट पीशे धन्यवाद